नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Study Centre 4u पर। आज हम पढ़ने वाले हैं गुड फ्राइडे पर आसान शब्दों में निबंध। तो आइए शुरू करते हैं। गुड फ्राइडे ईसाई धर्म का प्रमुख त्यौहार है। इस त्यौहार को होली फ्राइडे, Black Friday या Great Friday भी कहा जाता है। यह हर साल ईस्टर संडे से पहले शुक्रवार को पड़ता है। इस दिन ईसा मसीह को कई शारीरिक यातनाएं देने के बाद सूली पर चढ़ाया गया था। इस कारण इस त्यौहार को Black Friday कहा जाता है। ईसाई धर्म के लोगों की मान्यताओं के अनुसार ईसा मसीह ने लोगों की भलाई के लिए अपने प्राण त्याग दिए थे, इसलिए इस शोक दिवस को गुड का नाम दिया गया है और वो दिन शुक्रवार का दिन था, इसलिए इस दिन को गुड फ्राइडे के नाम से जाना जाता है। मान्यताओं के अनुसार आज से लगभग तीन हजार साल पहले की बात है। जेरूसलम नामक प्राचीन नगर में प्रभु यीशु ईसा मसीह लोगों को मानवता, भाईचारे, एकता, अहिंसा और शांति का उपदेश दे रहे थे। सभी लोगों ने उन्हें परमपिता परमेश्वर का दूत मानना शुरू कर दिया। इसके बाद इनकी लोकप्रियता बढ़ती गई। वहाँ के लोगों में उनकी बढ़ती लोकप्रियता को देखते हुए वहाँ के झूठी और पाखंडी धर्मगुरुओं ने ईसा मसीह के खिलाफ यहूदी शासकों के कान भरने शुरू कर दिए और ईसा को मानवता का शत्रु घोषित कर दिया। इसके बाद ईसा को राजद्रोह का आरोप लगाकर मृत्युदंड देने का फरमान जारी कर दिया गया। मृत्युदंड का फरमान जारी होने के बाद ईसा को बंदी बना लिया गया और उन्हें कोड़ों और चाबुकों से मारा गया। नहीं खत्म नहीं हुआ। उसके बाद उन्हें कांटों का ताज पहनाकर कई जगह शारीरिक यातनाएं दी गई। आखिर में शाम को उन्हें कीलों से ठोकते हुए सूली क्रॉस पर चढ़ा दिया गया। ईसाई धर्म का महान ग्रंथ बाइबल के अनुसार ईसा मसीह को छह घंटों तक कीलों से ठोककर सूली पर लटकाया गया था। आखिरी के तीन घंटों में पूरे राज्य में अंधेरा छा गया था। महाप्रभु ईसा ने सारे संसार का पाप अपने पर ओढ़ लिया और उसके शुद्धि के लिए उन्होंने अपना सर्वस्व त्याग दिया। यही कारण है कि उनका न केवल ईसाइयों लोगों के लिए है बल्कि समग्र मानव जाति के लिए एक सीख है।
इसी दिन को याद करते हुए हर साल गुड फ्राइडे के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और हाँ, चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.